जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, नया वर्ष शुरू हो चुका है 2022 और इस 2022 में कौन से वो महीने होंगे, कौन से वो मंथ होंगे जो आपके लिए सबसे अधिक भाग्यशाली होंगे, जो आपके कामकाज के लिहाज से, आपके निजी जीवन के, आपके करियर के लिहाज से सबसे अधिक फल देने वाले होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम उन्हीं महीनों के बारे में आपको बताएँगे, इस वर्ष के 12 में से कौन कौन से वो मंथ हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। इस वर्ष की हम बात कर रहे हैं और ये जो वर्ष शुरू हुआ, ये शनिवार के दिन से शुरू हुआ, यानी शनिदेव की कृपा पूरी वर्ष आपके ऊपर रहेगी। कुंभ राशि वैसे भी शनि की ही राशि है और शनि इस पूरे वर्ष भर आपके दो भावों में रहेंगे, एक तो आपके बारहवें भाव में और एक आपके लगन में। दोनों ही शनि की अपनी राशियाँ हैं। तो इस पूरे वर्ष पर शनि का प्रभाव तो आपके ऊपर रहेगा ही, बाकी ग्रहों की स्थितियाँ भी आपके लिए किस तरह से उन महीनों में आपको साथ देने वाली होंगी, चलिए विस्तार से जान लेते हैं। तो इस महीने, इस वर्ष में 2022 में सबसे पहला जो महीना है वो जनवरी का महीना है, जो आपके लिए बेहद शुभ रहने वाला है। इस महीने की शुरुआत में ही शुक्र अस्त हुए हैं और शुक्र का अस्त होना कुंभ राशि के जातकों के लिए बेहद शुभ रिजल्ट देने वाला साबित होगा। शुक्र का अस्त होना आपके जीवन में कई तरह की दिक्कतों को दूर कर आपके जीवन में सुख समृद्धि लेकर आएगा, क्योंकि शुक्र लग्जरी चीजों के कारक ग्रह हैं, सौंदर्य प्रधान ग्रह हैं, तो ये आपके जीवन में लग्जरी चीजों का प्रवेश कर, कर लेकर आएँगे। इसी महीने में मंगल का भी राशि परिवर्तन है और मंगल जनवरी और फरवरी इन दोनों ही महीनों में आपके लिए उत्तम रिजल्ट देने वाले साबित होंगे। जमीन जायदाद से रिजल्ट आपको अच्छे देंगे। वाहन आदि खरीदने का युग भी आपके लिए अच्छा बनेगा। ठेकेदारी के काम से जुड़े हैं तब भी आपके लिए अच्छी स्थितियाँ रहेंगी। यानी पहले दो दो महीने हैं, जनवरी का महीना और फरवरी का महीना, ये दोनों ही महीने आपके लिए बहुत उत्तम रहने वाले हैं। खासकर नए लोगों के साथ संबंध बनाने के लिए भी, जो व्यापार करते हैं उनके लिए भी अच्छे संबंध वो विकसित कर पाएँगे। अपने कामकाज को आगे बढ़ाने में कुछ लोग आपके बड़े मददगार साबित होंगे। और प्रेम जीवन के मामले में भी ये दो महीने पिछले महीनों की तुलना में बहुत ही बेहतर रहने की संभावना बनी हुई है। तो ये पहले दो महीने हो गए जो आपके लिए सबसे उत्तम है। इसके बाद आ जाता है अप्रैल का महीना। अप्रैल का महीना बहुत ही अलग महीना आपके लिए कहा जा सकता है। एक तो इस महीने में कई ग्रह ऐसे हैं जो इस वर्ष में राशि बदल रहे हैं, जो बड़े ग्रह हैं, जो धीमी गति से चलते हैं, जो सभी ग्रहों में अहम माने जाते हैं, उन ग्रहों का राशि परिवर्तन इस अकेले एक महीने में है। ऐसे शनि उनतीस अप्रैल को राशि बदलेंगे, राहु 12 अप्रैल को राशि बदलेंगे, गुरु 13 अप्रैल को राशि बदलेंगे और केतु भी इसी महीने राशि परिवर्तन करेंगे। अब इन चारों ग्रहों का प्रभाव इस महीने से ही आपको अपने ऊपर देखने को मिलेगा। तो अप्रैल के महीने में स्थितियाँ अच्छी होंगी, बस स्वास्थ्य का ही ध्यान रखना है। बाकी शनि आपके लिए बड़े अच्छे रिज़ल्ट देने वाले होंगे। उनतीस अप्रैल तक ये आपके बारहवें भाव में है, उसके बाद आपके पहले भाव में चले जाएँगे, आपके लगन में बैठेंगे और आपके द्वितीय भाव में गुरु आएँगे और मेष राशि यानी आपके तीसरे भाव में राहु रहेंगे और तुला राशि भाग्य भाव में केतु रहेंगे। तो यहाँ स्थितियाँ अच्छी मिलनी आपको शुरू हो जाएँगी। उसके बाद अप्रैल के बाद आता है जुलाई का महीना। जुलाई का महीना आप अगर किसी स्पोर्ट के खेल से जुड़े हुए हैं, स्पोर्ट्स से जुड़े हुए हैं, तो आपको बाहर जाने का मौका मिल सकता है, अपने टैलेंट को दिखाने का मौका मिल सकता है। इस दौरान आप जितनी भी चीजें ईमानदारी के साथ करेंगे, जो भी आप कार्य करते हैं, अगर ईमानदारी उनमें बरतते हैं तो शनि की कृपा आपके ऊपर रहेगी, क्योंकि जुलाई के महीने में शनि वक्री होकर फिर से मकर राशि में आ जाएँगे और गुरु का सपोर्ट आपके लिए सबसे ज्यादा अच्छा रहने वाला है। आपके रिश्तों के लिए अच्छा है, आपके पारिवारिक जीवन के लिए भी ये जो समय होगा ये काफी अनुकूल रहेगा। जुलाई के महीने में सूर्य का प्रभाव सबसे अधिक आपको देखने को मिलेगा और सूर्य के प्रभाव से जो सरकारी क्षेत्र से जुड़े हुए हैं उनको अच्छे पैसे कमाने के मौके मिल सकते हैं, या जो सरकारी जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं, आप किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उन बच्चों के लिए भी ये जो महीना है, जुलाई का महीना, ये बहुत ही उत्तम माह साबित होगा। इसके बाद आ जाता है सितंबर और अक्टूबर का महीना, जो शुभ मंथ है उनकी बात हम कर रहे हैं। तो सितंबर और अक्टूबर का महीना 2022 के उन महीनों में से एक है जो आपके लिए सबसे उत्तम महीने साबित होंगे। इन दो महीनों में आपकी चतुराई, आपकी कूटनीति आपके करियर को एक नई दिशा दे पाएगी। आपकी सोच सकारात्मक होगी और अपनी अच्छी सोच के जरिए, अपनी सकारात्मक सोच के जरिए आप अपने सभी कार्यों को सिद्ध कर सकते हैं, आप अपने सभी कार्यों को पूरा कर सकते हैं। इस दौरान ग्राहकों या निवेशकों के साथ आपके संबंध आपके जीवन में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करने वाले साबित होंगे। जैसे जैसे ये महीने बीतेंगे वैसे वैसे आपकी पदोन्नति भी होगी, वेतन वृद्धि भी होगी और नई जान पहचान प्राप्त करने में भी आप सफल रहेंगे। ये महीना आपके करियर के लिए, ये महीना आपके व्यवसाय के लिए एक उत्तम महीने साबित होंगे। तो दोनों ही महीने आपके लिए बहुत ही उत्तम रहने वाले हैं। उसके बाद आते हैं दिसंबर के महीने में। दिसंबर का महीना इस वर्ष का अंतिम महीना है और इस अंतिम महीने में आपके करियर को एक अच्छी ग्रोथ मिलेगी। ये महीना आपकी सेविंग्स को बढ़ाएगा, आपके बैंक बचत की तरफ बढ़ेगा। गुरु भी वक्री होकर आपकी लगन में आ जाएँगे। गुरु का आपकी लगन में होना और शनि का आपके बारहवें भाव में होगा आपको विदेश यात्रा करा सकता है। तो विदेश यात्रा के लिए भी ये जो वर्ष है ये बहुत ही उत्तम होने वाला है। उन बच्चों के लिए बहुत अच्छा रहेगा जो विदेश में जाकर अपने करियर की शुरुआत करना चाहते हैं, या आप इस वर्ष में एजुकेशन के लिए विदेश जाना चाहते हैं। तो क्योंकि शनि विदेश से जुड़े हुए सभी कार्यों के लिए उत्तम माने जाते हैं, आपके बारहवें भाव में बैठकर यहाँ विदेश यात्रा के ज़बरदस्त योग बना रहे हैं। आप अपने व्यापारिक संबंधों को बढ़ा पाएँगे, आपके भाग्य का पूरा सपोर्ट आपको इस दौरान देखने को मिल पाएगा। तो ये वो महीने हैं जो आपके लिए सर्वश्रेष्ठ साबित होंगे। और बाकी आपके अगर हम करियर की बात करें या आपकी फाइनेंशियल कंडीशन की बात करें तो पूरे वर्ष में आपकी फाइनेंशियल कंडीशन स्ट्रांग रहेगी, आप विदेश यात्रा कर पाएँगे। गुरु बृहस्पति जो आर्थिक स्थिति के कारक ग्रह हैं, आपके लिए आर्थिक स्थिति को देखते हैं, वो आपके आर्थिक विकास में मदद करेंगे। आर्थिक लाभ के साथ साथ आपके मान सम्मान में भी वृद्धि करेंगे। शनि का उपाय करना आपके लिए बहुत उत्तम साबित होगा, आपको धन लाभ करा सकता है, जो शनि के अशुभ प्रभाव है उनसे आपको बचा सकता है। अगर आप किसी कार्य के सिलसिले में लोन लेना चाहते हैं, लोन आपको इस वर्ष आसानी से मिल जाएगा। और ये जो कार्य आप शुरू करेंगे उसमें आपको वित्तीय लाभ निश्चित रूप से होने वाले हैं। आप आर्थिक स्थिति से समृद्ध करने में इस वर्ष में सफल होंगे। जहाँ तक राहु केतु का सवाल है तो राहु और केतु दोनों के साथ जो भी ग्रह युति करेगा उसके अनुसार पूरे वर्ष में आपके लिए स्थितियाँ जो है वो अलग अलग तरह से निर्मित होती रहेंगी, जो आपको समय समय पर पता चलती रहेंगी। लेकिन शनि के उपाय आप ज़रूर कर सकते हैं। शनि के उपाय आपके लिए बहुत ही उत्तम साबित होंगे। और शनि के उपाय के लिए आप मजदूर वर्ग की सेवा करें, मजदूर वर्ग का सम्मान करें तो आपके लिए वर्ष जो है बहुत उत्तम रहेगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।